तो बहुत पैसा होने के बाद में भी आप खुश क्यों नहीं तो इसके बारे में आज बातचीत करते हैं मेरा नामे डाक्टर दीपकर कर में मनोविकार सेक्स रोग सम्मोवन तथा यह महाराष्टर में पुने मुंबई अकोला यहां प्रैक्टिस करते हैं जो बहुत इतना बड़ा चाहिए उतना बच्चे भी पढ़ रहे हैं बड़े बड़े स्कूल्स में और सब कुछ होने के बावजूद भी वो खुश नहीं तो ऐसा क्यों होता है देखिए human being की tendency ऐसी है कि उसको जो भी वो चाहता है वो मिल गया, उसके बाद में उसकी चाहत और बढ़ जाती है, उसकी अपिक्षा और बढ़ जाती है, समझो वो 50,000 रुपए एक मेहने में एक व्यक्ति कमा रहा है, तो वो सोचता है कि ने ने अभी तो मैं खुश ने तो मैं खुश हो जाओंगा, और फिर वो एक लाग मेहने के मिलने के लिए वो काम करते रहता है, फिर उसको लगता है कि मैं एक लाग मिलूँगा तो मैं बड़े फ्लैट में जाओंगा, बड़ी काड़ी खरीदूँगा, बड़ा मोबाइल लूँगा, अच्छा मोबाइल वो पहले जैसी उतनी होती है जितनी पहले 50,000 रुपे महिने की तंखा जब थी या 50,000 रुपे कमाता था तब थी मतलब खुशी की लेवल फिर वो नर्मल आ जाती है ऐसे उपर तक गई बाद में फिर नीचे आ गई तो क्या है कि एक ऐसी की एक खुशी की लेवल है happiness की आपक होंगा मगर फिर बाद में वह वापस वही लेवल पे आता है कि जो लेवल पे उसके happiness पहले थी अभी एक समझ के चलो कि एक वेक्ति है कि उसको उसके पास में छूटी गाड़ी है और अभी वो BMW चाहता है उसके पास में छूटी गाड़ी कोई भी है और वो BMW चाहता है Mercedes चा बढ़ा के उसने BMW या Mercedes ले भी ले लिया होता क्या है कि वो खुछ हो जाता है वो घुमता है बताता है लोगों को बाद में पहले कि इतना खुछ था जो लेवल थी खुछी की वो लेवल पे वापस आ जाता है क्यों क्यों कि अभी उसको चाहिए बड़ा बंगला फोर भी ए हो और वहां हो रह रहा है यहां उसके बच्चे फॉर में पढ़ रहे हैं और बहुत किम्ती कॉलेजस में पढ़ रहे किम्ती एजूकेशन ले रहे क्या वो खुछ है इसका मतलब यह है कि हमारी खुछी जो है वो कभी हमको मिलने वाली है नहीं वो खुछी के पीछे हम मेरे 40 साल की है मेरे पास में इतना पैसा है कि मैं सौ साल भी जी हूँ तभी आखरी दम तक मुझे जितना चाहे उतना में खरश कर सकता हूं इतना पैसा है मेरा बैंक में पैसा पढ़ा हूगा है इन्वेस्टेड है मुझे आज मैंने कुछ भी कमाया नहीं तभी मैं बच्चा जो है वो बोलता है कि उसको पूछे आपने की आपको कि तब इसा चाहिए जो भी कुछ इसका उसकी दिमाग में होंगा या चाहिए जो भी है वो चाहिए और मैं खरीद के उसको खुछ आजए आदमी का इसा नहीं है हम मट्रिलिस्टिक वोल्ल में मट्रिलिस्टिक वोल्ल में क्या होता है कि हम देखते रहते कि हमको तो यह चाहिए वो चाहिए वो चाहिए और उसके लिए कितना पैसा चाहिए हमको मालूम नहीं है फिर किसको पूछा तुमको कितना पैसा कमाने का बोलेंगा पचास लाग कमा करेंगा उसके पास में कोई प्लैन नहीं तो फिर आप यह कर सकते हैं कि पहले प्लैन बना लो कि हमको करना क्या क्या है चाहिए क्या क्या मुझे अच्छा एक बंगला खरीदना है या बांदने का है मुझे अच्छी गाड़ी चाहिए बच्चों का एजूकेशन है इतना इतन पैसा चाहिए वह जिए आप प्लैन करते हैं तो डेफिनेटली फिर आप कैल्कुलेटली काम करते जाएंगे पैसा कमाते जाएंगे आपको उसमें आनद भी आते जाएंगा क्योंकि नहीं मैंने जितना ठहरा है था उतना मेने कमा लिया यह साल में और उतना खर्चा भी कर जो मुझे खर्चा यह साल में करना तो उसमें एक तो मिल जाएंगे कुछी ताकि मेरी जो अपक्षा है और जो रियालिटी है उसमें मुझे तालमेल मैं बढ़ा सकूँगा एक ही है दूसरा जो है सब अमिर इनसान जो है दुनिया के कभी पैसा कमाते है आखरी करते क्या है सब कुछ कमाने के बाज में उनको लगता है कि अभी मुझे नाम ही दी बढ़ा हो गया तो मुझे खुशी मिल जाएंगे सोचल स्टेटस, नाम, एप्रिसेशन, अवार्ट्स, यह अवार्ड, वो अवार्ड, समाज भूशन, पुरसकार फिर वो उसके पिछे दढ़ने लगते है लगता है कि अभी वहाँ पैसा तो आ गया है मगर अभी मुझे समाज में रिकर्गनेशन चाहिए उससे मुझे खु समझता है कि मैं कुछ लोगों को कॉंट्रीट करो गया, लोगों के जीवन में मेरा जीवन में समर्पित करो गया, लोगों के लिए मैं खड़ा रहूंगा और जब मैं लोगों के लिए खड़ा रहता हूं, लोगों के लिए काम करता हूं, लोगों के जीवन में मैं कुछ फ कि mieć झूफ तो मुझञें तॉन साथ सथ僕 करते हैं डोनेटेब करते हैं म Cantre कर दो से 5 प्रतिशब net profit याप चैरीडी करते हो डोनेशन देते हो लोगों को देते ก Tú आपको इतना भर-बर के पैसा वापस आजाएंगा हो। मतलब उसका आप सोच भी नहीं सकती इतना हो सकता है। मगर देने के समय सिर्फ अपना मन साफ होना जी कि मुझे आएंगा नहीं आएंगा मुझे मालू नहीं मगर मैं दे रहा हूं। आप डोनेशन दो, चरैटी करो, जो आखरी में करने माले अभी करो ताकि अभी जो अपना सफर है.. यात्रा है जाने के आखरी वह यात्रा करने में सफर करने में बहुत मझा आजाएनगा आजगा कुशी हैं जो काम करने में मुझे मज़ा आ जाएंगा वो खुशी ना कि एक दिन कार रोंगा तो खुशी मिलेंगी, एक दिन बड़ा बंगला तो खुशी मिलेंगी, आज खुशी कहां से मिल सकती है, आज मैं कुछ कॉंट्रिबुट करता हूं, लोगों के जोन के लिए खड़ा रहता ह और उसके माद्य में से जो भी कमाना है वो कमाता हूं, कोई प्राब्लिम नहीं है, तो वहां से खुशी मिलेंगी, हमारा परपस यही था, यह वीडियो बनाने के लिए, कि आपको खुशी कहां से मिलेंगी, और खुशी मिलने का एक मेव, एक मातरस्तान जो है, वो बाहर न है, वो आपको और कहीं मिलेगी नहीं, वीडियो आपको अच्छा लागा तो जो लोगों को शेर करो, थैंक्यू बेर मच्चू